Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस के अलग अलग टॉपिक्स को हम यहाँ डिस्कस करते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम के बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन हमने लास्ट सेशन में ले ली थी। आज हम ब्रेन के बारे में, सिंपैथेटिक सिस्टम क्या होता है, पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम क्या होता है, कैसे काम करता है, ब्रेन के कौन कौन से पार्ट हैं, स्पाइनल कॉर्ड क्या है, हिंड ब्रेन क्या है, मिड ब्रेन क्या है, ये सारी चीज़ें अच्छे से देखेंगे। तो शुरू करते हैं सेशन जिसमें हम लोग किसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो नर्वस सिस्टम के बारे में अच्छे से यहाँ पर इंफॉर्मेशन लेंगे। इसके अलावा और भी कोई तरह की दिक्कत होंगी तो आप इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे और कोई भी तरह के सजेशन हो तो यहाँ पर मुझे बता सकते हैं। तो देखते हैं, तो पिछले लेक्चर के कुछ क्वेश्चंस थे, पहले उनको सॉल्व करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, क्वेश्चन दिया था कि एक हार्मोन होता है जो कि पाइवेटल रोल प्ले करता है सोशल बॉन्डिंग, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और चाइल्ड बर्थ में। एक हार्मोन जो सामाजिक बंधन, यौन प्रजनन और बच्चे के जन्म में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये जो इसका रिलेशन है इसका ब्रेन से ही है। आगे चलकर हम हार्मोन के लिए एंडोक्राइन सिस्टम, एक्सोक्राइन सिस्टम को भी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन ये मैंने लास्ट सेशन में भी आपको बताया था, ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो है इससे जुड़ा हुआ होता है, इसी को लव हार्मोन भी कहा जाता है। तो ये रिलेशन इससे है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि one of the action of parasympathetic nervous system. देखिए, जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है इसका काम जो है, इस तंत्रिका तंत्र का काम है कि ऐसी गतिविधि करना जो कि आपका रिलैक्स कंडीशंस में होती है। मतलब ये हमारी इच्छा से तो नहीं होता है, लेकिन बेसिकली रिलैक्स वाली कंडीशंस में होता है। ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की अंतर्गत आता है। तो देखिए, इनहिबिट्स पेरिस्टालिसिस, ये जो पेरिस्टालिसिस को रोकता है, मतलब आप क्या होता है, आप जब खाना खाते हैं तो जब आप रिलैक्स होते हैं तो धीरे धीरे आपका खाना आंतों से, मतलब पेट में जाता है, पेटों से आंतों में जाता है, ये सारी चीज़ें चलती रहती है। लेकिन किसी इमरजेंसी कंडीशन में ये रुक जाती है सबसे पहले। तो पैरासिम्पैथेटिक कंडीशन के अंदर जो है आपका ये पैरासिम्पैथेटिक है और एक होता है सिंपैथेटिक। तो सिंपैथेटिक जो मैंने आपको बताया था वो कौन सी कंडीशन होती है, वो होती है इमरजेंसी कंडीशन। तो ये तो इमरजेंसी कंडीशन है नहीं, इमरजेंसी कंडीशन होगी तब आपका खाना रुकेगा, जिसको पेरिस्टालिसिस को इनहिबिट करना है। तो यहाँ पे तो पैरासिम्पैथेटिक पूछा गया है। इसके अलावा स्वेट सिक्रीशन, आप कभी घबराहट होती है तो पसीना आने लगता है इमरजेंसी कंडीशन में। इसके अलावा ब्रोंकल्स का पतला करता है, डायलेट्स ब्रोंकल्स। डायलेट ब्रोंकल्स का मतलब आप जब बहुत डरे हुए होते हो या इमरजेंसी कंडीशन में तो आप सांस तो तेज तेज लेते हो, तब आपके जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं वो एकदम डायलेट हो जाते हैं, पतले होने लगते हैं। लेकिन जो पुतली का कसना है, आप किसी को ऐसे ध्यान से देख रहे होते हो तो रिलैक्स कंडीशन में देख रहे होते हो, आपकी आंखें जब फटी रह जाती हैं, एकदम किसी को आंख खोल कर देख रहे हैं, तो वो इमरजेंसी कंडीशन होती है। तो ये पैरासिम्पैथेटिक की कंडीशन है आपकी पुतली का कसना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the structural and functional unit of nervous system is. अब तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या होगी? तो न्यूरॉन ही होगी भाई। न्यूरॉन, नर्वस सिस्टम न्यूरॉन से ही जुड़ा हुआ है, तो ये इससे ही जुड़ा हुआ है। तो शुरू करते हैं आज आगे की बात। तो हमने जो है बेसिकली देख लिया था नर्वस सिस्टम क्या होता है, तंत्रिका तंत्र क्या होता है, और इसमें हमने बात की थी भाई सबसे पहली जो चीज़ होती है वो ये है जिसको कहा जाता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इसके अंदर फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन आ जाता है। और आपका एक है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसमें ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम, इसको भी आज अच्छे से क्लियर कर लेंगे। इसी पे क्वेश्चन दिया था मैंने पैरासिम्पैथेटिक, जिसको परानुकंपी तंत्रिका तंत्र और अनुकंपी सिंपैथेटिक की बात करते हैं। इसके अलावा ऐच्छिक जो हमारी इच्छा के अनुसार काम करते हैं वो वॉलेंट्री होता है। जैसे हमारी इच्छा के हिसाब से हमने हाथ उठाया, हाथ किया, हमको चलने का मन है, तो ये सारी चीज़ें वॉलेंट्री एक्शंस हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो स्वायत्त चलती हैं, उनमें भी कुछ रिलैक्स वे में चलती हैं, कुछ इमरजेंसी वे में चलती हैं। तो ये सारी चीज़ों पर देखेंगे आज, पूरा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। तो ह्यूमन नर्वस सिस्टम में सीएनएस होता है, पेरिफेरल, ऑटोनॉमिक। तो यहाँ तक हमने कल लास्ट सेक्शन में बात कर ली थी। तो ब्रेन के अंदर ही आज बात करते हैं कि हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो एक तरीके से सीपीयू है। जैसे कंप्यूटर में सीपीयू काम करता है वैसे हमारा सीएनएस काम करता है। और इसमें क्या है, ब्रेन आ जाता है, स्पाइनल कॉर्ड। अब ब्रेन के क्या हिस्से हैं, तो फोर ब्रेन जिसको आपका अग्र मस्तिष्क कहा जाता है, या नाम देख लीजिए अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क। तो यहाँ पर हमारी बात हो रही है, तो ये हो गया अग्र मस्तिष्क, ये हो गया मध्य मस्तिष्क और ये हो गया पश्चिम मस्तिष्क। अब अग्र मस्तिष्क का ये जो पहला भाग है इसी को सेरेब्रम कहा जाता है, हिंदी में भी सेरेब्रम कहा जाता है। ये थैलेमस ही होता है, ये हाइपोथैलेमस भी होता है, बस फोर ब्रेन है तो आगे का ब्रेन है। इसके जो है आपका एकदम ब्रेन का अपवर्ड पार्ट होता है आगे की तरफ से। तो brain is the one of the most important and largest central organ of human nervous system. It is the control unit of nervous system which helps in discovering new things, remembering and understanding, making decisions and a lot more. मतलब हमारा जो ब्रेन है वो सबसे महत्वपूर्ण हो गया नर्वस सिस्टम के अंदर। ये एक ऐसा केंद्रीय अंग है जो सारी चीज़ें हम कुछ सोचते हैं, याद करते हैं, हमारी मेमोरीज जो बढ़ती है, या हम किसी चीज़ पर विचार कर पाते हैं, या फिर हम कुछ भी डिसीजन ले पाते हैं, ये सारी चीज़ें ब्रेन पर निर्भर करती हैं। It is enclosed within a skull. ये हमारे एक खोपड़े में स्कल के अंदर प्रोटेक्टेड होता है। बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव ऑर्गन है और इसको जो है एक प्रोटेक्शन के लिए स्कल दिया गया है। It which provides frontal, lateral and dorsal protection. इसको पूरी तरह से प्रोटेक्शन देता है। ह्यूमन ब्रेन जो है इसमें तीन पार्ट्स होते हैं। एक fore brain, the anterior part of the brain consist of cerebrum, hypothalamus, thalamus होता है इसी के अंदर।
Mid brain the smaller and the central part, इसमें जो है टेक्टम और टेगमेंटम होता है। और हिंड ब्रेन जो है central region of brain composed of cerebellum, medulla और पोन्स होता है। तो अगर हम बात करें तो हमारा ब्रेन कुछ ऐसे दिखता है, इसके अंदर अलग-अलग लोब्स होते हैं। अगर आप सामने से इस ब्रेन को देखेंगे तो आपको एक हिस्सा दिखेगा जिसको बोलते हैं फ्रंटल लोब। उसके बाद जो है आपको एक पार्ट मिलेगा यहाँ पर जिसको पैरिटल लोब कहा जाएगा, और पीछे की तरफ होता है ऑक्टेबल लोब। और दोनों तरफ जो होते हैं, मतलब इस ब्रेन के इस तरफ, इसको टेम्पोरल लोब कहा जाता है। इसके बाद देखिए ये जो ब्रेन होता है आपका, अगर इसको देखा जाए तो ये बीच में दो चीज़ों, दो मतलब दो पार्ट्स को जोड़कर ऐसा बनाया गया है, और ये जुड़ा हुआ किससे होता है तो कॉर्पस कैलोसम से होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक पार्ट होता है जिसको आप देखेंगे यहाँ पे ये दिख रहा है, इसी को हाइपोथैलेमस कहा जाता है। तो ये मास्टर ऑफ द मास्टर कहलाता है, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। आपको भूख लग रही है, प्यास लग रही है, आपको लव फील हो रहा है, आपको घृणा फील हो रही है, ये सारी चीज़ें हाइपोथैलेमस से ही कंट्रोल होती हैं। फिर देखेंगे यहाँ से मेडुला जो है इससे है, ये आपका सेरेबेलम होता है। तो ये ब्रेन के जो तीन पार्ट्स हैं आपका हाइपोथैलेमस, थैलेमस, ये सेरेब्रम का हिस्सा है। इसके अलावा बीचों बीच जो होता है वो मिड ब्रेन होता है, और मिड ब्रेन के बाद आपका हाइंड ब्रेन होता है जो पीछे की तरफ होता है, इसी में सेरेबेलम आ जाता है। तो हम एक एक करके इन चीज़ों को समझेंगे कि भाई ये क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इस ब्रेन के ऊपर आपको एक कपाल होता है या खोपड़ी होती है जो उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। इसलिए जो है ब्रेन बहुत सेंसिटिव है, अगर ब्रेन को खोल कर रखेंगे तो ब्रेन जो है काफ़ी बड़ा हो जाएगा। लेकिन ये क्या है, इसके अंदर आपको क्या मिलेंगे, कुछ इस तरीके से टर्न मिलेंगे। एक क्वेश्चन आता है एग्जाम्स में कि भाई गायरी और सल्की, हिंदी में इसको खांच कहा जाता है, किस में मिलते हैं, तो ब्रेन्स के अंदर मिलते हैं। यही जो पॉइंट्स होते हैं इनमें जाकर आप चीज़ें जो याद करते हैं वो यहीं पर जाकर स्टोर होती हैं। इसके अलावा ये वाला जो भाग है इसी को अग्र मस्तिष्क कहा जाता है, ये प्रमस्तिष्क होता है, और ये होता है मध्य मस्तिष्क। ये मेरुरज्जु जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है इसी को अनुमस्तिष्क मेड्यूला कहा जाता है। हाइपोथैलेमस इसी में पीयूष ग्रंथि होती है, पश्च मस्तिष्क का ही हिस्सा यहाँ पर देखने मिलता है। तो ये आपका पश्च मस्तिष्क है, ये आपका अग्र मस्तिष्क है फोर ब्रेन, और आपका ये मध्य मस्तिष्क है मिड ब्रेन। तो इनको एक एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं फोर ब्रेन की। फोर ब्रेन का मतलब अग्र मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क के में बात करें तो weight of the brain of human is 1350 grams, 1350 ग्राम होता है। इसके अंदर आ जाता है सेरेब्रम, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका जितना बड़ा होगा उसका उतना इंटेलिजेंस होता है।
तो this is the most developed part of the brain, this is the centre of wisdom. जो हमारी समझ होती है, मेमोरी होती है, विल पावर होती है, मूवमेंट्स होते हैं, नॉलेज होते हैं, थिंकिंग, ये सारे सेरेब्रम में होता है। और एनालिसिस और coordination of muscular movement receive from sense organs. इसके अलावा जो थैलेमस होता है, इस थैलेमस में आपको दर्द फील होता है, ठंड और गर्मी फील होती है। और जो हाइपोथैलेमस होता है ये सारे हार्मोन सिक्रीट करता है जिनके एंडोक्राइन ग्लैंड से, और hormone secreted from posterior pituitary gland secrete through it. This is the centre of hunger. आपको भूख लग रही है तो हाइपोथैलेमस से है, आपको प्यास लग रही है, टेम्परेचर कंट्रोल करना है, लव हेट, ये सारी फीलिंग्स यहीं से होती है। Blood pressure, metabolism of water, sweat, anger, joy, ये सारी चीज़ें कंट्रोल करता है कि हमें हमारा पसीना आना, हमें किसी भी तरह से गुस्सा आना, हमें खुशी फील होना, ये सारी चीज़ें यहाँ से कंट्रोल होती हैं। फिर हमारा दूसरा भाग होता है जिसको मध्य मस्तिष्क कहा जाता है। मध्य मस्तिष्क की बात करें तो middle brain is located between the thalamus, hypothalamus of the brain and pons of the hind brain. A canal called cerebrum adequate passes through the mid brain. अब इसमें एक डोर्सल पोर्शन होता है जिसको कहा जाता है mid brain, consist mainly of four round swellings, lobes होते हैं जिसको कहा जाता है कॉर्पोरा कॉडी, कॉडिरिगमेना। मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन जो है ब्रेन स्ट्रीम्स। देखिए मध्य मस्तिष्क ब्रेन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फोर ब्रेन है जिसमें आप सेरेब्रम याद रखेंगे। इसके बाद हिंड ब्रेन है। हिंड ब्रेन कंप्राइजेस पॉन्स होते हैं, सेरेबेलम होता है और मेड्यूला होता है। इसी को मेड्यूला ओब्लंगाटा कहा जाता है। पोन्स के अंदर फाइबर होते हैं जो इंटरकनेक्ट करते हैं different region of the brain, brain के को पूरी तरह से कनेक्ट करने में मदद करते हैं। Cerebellum has very convoluted surface in order to provide the addition space for many more neurons. और ये जो सेरेबेलम होता है ये कॉन्वोल्यूटेड, एक पूरा घुमा हुआ सरफेस होता है जो कि क्या करता है, एडिशनल स्पेस देता है न्यूरॉन्स के लिए। The medulla of the brain is connected to spinal cord, और ये जो है किससे कनेक्ट हो जाती है, स्पाइनल कॉर्ड से। और medulla contain centres which control respiration, cardiovascular reflexes and gastric secretion. तो हमारा जो श्वसन है इसको कंट्रोल करना, कार्डियोवास्कुलर जो हमारा हार्ट है इससे, और गैस्ट्रिक सिक्रेशन जो हमारे पाचन में भी कई तरह से मदद करता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो दूसरा एक हिस्सा है सीएनएस का जिसको स्पाइनल कॉर्ड या इसी को हिंदी में मेरु रज्जु कहा जाता है, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो spinal cord is a cylindrical bundle of nerves fibre associated tissue enclosed within a spine and connected all parts of the body. तो हमारी पूरा एक, पूरा एक बोला जाए वायरिंग जो हमारी बॉडी की है वो इसी से जुड़ी हुई है, हर चीज़ स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ी हुई है और ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। It begins in continuation with medulla, जो हमारा ब्रेन जहाँ खत्म होता है वहीं से ये चालू हो जाती है। And it is enclose in a bony cage, ये जो है पूरा एक बोन्स का कवर होता है जिसको वर्टेब्रल कॉलम कहा जाता है और सराउंडेड बाय मेम्ब्रेन्स जिनको मेनिंजिन्स कहा जाता है। Spinal cord is connected with spinal reflex actions and conductions of nerves impulse from the brain. मैंने आपको बताया था स्पाइनल नर्व्स की जो संख्या होती है पेयर होते हैं, 31 पेयर होते हैं, और क्रेनियल नर्व्स के जो पेयर होते हैं वो बारह पेयर होते हैं। ये सीधे सीधे क्वेश्चन आता है। तो ये पेयर्स पूरी बॉडी में फैले हुए हैं, पूरा एक जाल है जो कुछ भी तरह की चीज़ हो रही है, हमें ठंडा फील हो रहा है, हमको गर्मी फील हो रही है, कोई भी सिग्नल है वो ब्रेन तक पहुंचाने में यहीं से कनेक्टेड होते हैं। इसके बाद देखिए peripheral nervous system. Peripheral nervous system होता है जिसको परिधीय तंत्रिका तंत्र कहा जाता है। अब इसमें बहुत सारी तंत्रिकाएं हैं, बहुत सारी नर्व्स हैं जो एक जगह से दूसरी जगह को कनेक्ट करती हैं। तो peripheral nervous system is the lateral part of the nervous system that develops from the central nervous system. और क्योंकि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड तो सब जगह जा नहीं सकती, तो फिर किससे काम होगा? तो पेरिफेरल से काम होगा। और पीएनएस में दो तरह की फर्म्स होती है, एक एफेरेंट नर्व फाइबर और एक इफेरेंट नर्व फाइबर। ये क्या करती हैं? तो these are responsible for transmitting message from tissues and organs to the CNS. मतलब मान लिया जाए ये ब्रेन और आपका, ये आपका ब्रेन है और ब्रेन के साथ साथ ये स्पाइनल कॉर्ड है, तो इस तक जो है सारे सिग्नल्स लेकर पहुंचाना है ना, तो ये transmit message from tissues and organs to CNS, यहां तक सिग्नल लेकर जाना ये आपका एफेरेंट का काम है, और यहां से सारे सिग्नल लेकर आना ये इफेरेंट का काम है। तो these are responsible for conveying message from CNS to the corresponding peripheral organs, कि ऑर्गन्स को कैसे काम करना है, आंखें खोलनी है, बंद करनी है, आपको जो है अब खाना खाना है या नहीं खाना है, हाथ उठाना है, चलना है, ये सारी चीज़ें इससे कंट्रोल होती हैं। इसमें भी एक चीज़ होती है जिसको कहा जाता है सोमैटिक नर्वस सिस्टम। ये नर्वस सिस्टम जो होता है ये कंट्रोल दी वॉलेंट्री बॉडी, मतलब जो हमारी इच्छा से काम होते हैं उनको कंट्रोल करता है। और ऑटोनॉमिक जो होता है ये अनैच्छिक होता है, ये हमारी इच्छा से नहीं होता है। तो autonomic neuron system is involve in involuntary action, जैसे कि आपका डाइजेशन होना, रेस्पिरेशन होना, हमारी बॉडी में सलाइवेशन होना, ये सारी चीज़ें सेल्फ रेगुलेटिंग सिस्टम है जो कि आपका सीएनएस से स्मूथ मसल, इनवॉलेंट्री ऑर्गन्स जैसे हार्ट, ब्लैडर, प्यूपिल, इन सारी चीज़ें होती हैं। और इनके अंदर भी दो चीज़ें हमने देखी थी, अपरानुकंपी मतलब पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक, इस पे क्वेश्चन भी हमने सॉल्व किया था। तो देख लीजिए यहाँ से ये चीज़ समझ लीजिए। तो मैंने आपको बताया था पैरासिम्पैथेटिक कंडीशन वो होती है जब हम रिलैक्स कर रहे हो। इसी पे एक क्वेश्चन मैंने आज सॉल्व कराया था कि हमारी आंखें जो है कॉन्ट्रैक्ट करना, हमारी आंखों की पुतली का सिकुड़ना, कसना, ये क्या है? एक रिलैक्स कंडीशन है। लेकिन हम डर गए या एकदम से कुछ देख लिया तो हमारी आंखें एकदम डायलेट खुल जाना, तो ये आपका सिंपैथेटिक है। तो ये पूरी तरह से इमरजेंसी कंडीशन हो जाती है। इसके अलावा अगर हमारा हार्ट आराम से बीट कर रहा है तो ये पैरासिम्पैथेटिक है, लेकिन हमें घबराहट होने लगी, हमें कोई डर लगने लगा तो हार्ट बीट जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, तो ये सिंपैथेटिक हो गया। देखिए इन पर हम इच्छा से नहीं कि हमारा मन कर रहा है तो हम हार्ट को थोड़ी देर बंदी कर दें, ये नहीं कर सकते कि ये कंट्रोल में होता है लेकिन कंडीशंस के हिसाब से चेंज होता है। इसके अलावा एयरवेज कॉन्स्ट्रिक्ट मतलब आप जो है श्वास ले रहे हैं नॉर्मली, तो एयरवेज जो आपका ब्रोंकीज होती हैं, ब्रोंकीज जो है डायलेट हो जाती है। डायलेट जैसे आप आंखें फटी रह गई थी, अब ये जो है एयरवेज डायलेट एकदम बहुत तेजी से सांस लेंगे तो वो तेजी से काम करेगा, रिलैक्स है तो नॉर्मल काम कर रहा है। लिवर जो है आराम से बाइल जूस सीक्रेट करता है, लेकिन यहाँ पर स्वेट ग्लैंड्स जो है पसीना निकालने लगती हैं। ब्लड वेसल्स कॉन्ट्रेक्शन होना, लिवर का इंक्रीज रेट ऑफ ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बना देना, ये आपका सिंपैथेटिक कंडीशन में होती है। डाइजेस्टिव सिस्टम आराम से काम करता है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम की एक्टिविटीज डिक्रीज हो जाती है, खाना पचना बंद हो जाता है जब आप घबराहट हो या इमरजेंसी कंडीशन में हो। Uterus relaxation, urinary system increases the urinary output, आप आराम से यूरिन कर सकते हैं, लेकिन आप जैसे एग्जाम्स में बैठे हैं तो आपको घबराहट होती है तो उस समय आपको यूरिन नहीं आता है, तो वो सिंपैथेटिक है। तो urinary system relaxes bladder, uterus vaginal contraction होता है। एड्रीनल से भी जो एड्रीनल जो हार्मोन जो होता है, जब आप फ्लाइट एंड फाइट हार्मोन कहा जाता है इसको, जब आप किसी से झगड़ रहे हो या फाइट बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर उड़ रहे हो तो ये हार्मोन रिलीज होता है। तो ये पूरा का पूरा कंट्रोल रहता है आपका brain, cranial nerves, cervical, thoracic, lumbar और आपका स्पाइनल कॉर्ड से। तो ये सारी चीज़ें उसी से एसोसिएटेड हैं। इसके बाद आज के क्वेश्चन देखते हैं। Medulla oblongata controls smelling, beating of heart and respiratory system, intelligence and will power, balancing the body. Medulla oblongata नियंत्रित करता है सुगंध को, शरीर को संतुलित करने, बुद्धि और इच्छा शक्ति और दिल की धड़कन, श्वसन गति। Balance of the body is controlled by spinal cord, cerebellum, cerebrum, medulla. शरीर का संतुलन किसके द्वारा नियंत्रित होता है? स्पाइनल कॉर्ड से, मेरुदंड, अनुमस्तिष्क, मस्तिष्क या मज्जा से। इसके अलावा the smell of good food causes watering of your mouth, it is a natural reflex, acquired reflex, inborn reflex या फिर आपका नॉर्मल जो है ऑर्डिनरी रिफ्लेक्स। तो अच्छे खाने की महक से आपके मुंह में पानी आ जाता है, ये किस तरह का प्रतिवर्त है? प्राकृतिक, उपार्जित, जन्मजात या साधारण? तो ये आपको बताना है। इसके अलावा कोई डाउट्स हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। लेक्चर के पीडीएफ यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे। और भी कोई तरह के डाउट्स होंगे तो मुझे ज़रूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.